अब देखो आप अगला क्वेश्चन, यद्यपि भारत ने साम्यवादी रह चुके सभी देशों के साथ अच्छे संबंध स्थापित किए हैं, तथापि भारत तथा रूस के बीच संबंध सबसे अधिक घनिष्ठ हैं। किन्हीं तीन उपयुक्त तर्कों के साथ इस कथन की व्याख्या करें। यानी कि हमें ये पता है कि हमेशा ही इंडिया ने साम्यवाद को प्रमोट किया है, साम्यवाद के सपोर्ट में था इंडिया शुरू में बिल्कुल, जो नेहरू थे, इंदिरा गांधी थी, इस टाइम तक बिल्कुल सपोर्ट में था पूरा का पूरा किसके, साम्यवाद के इंडिया। इंडिया जो है उसकी जो विचारधारा है वो बहुत पहले से ही साम्यवादी है। आज़ादी के बाद की बात तो छोड़ो, आज़ादी से पहले भी जो सरदार भगत सिंह जी हैं, उसके अलावा जो सुभाष चंद्र बोस जी हैं, ये जो हमारे नेता थे ये भी रूस से बहुत प्रभावित थे। जब 1917 में रूस जो है वहाँ पे क्रांति हुई थी, वहाँ के लोगों ने, आम लोगों ने, गरीब लोगों ने वहाँ के राजा को मारकर वहाँ पे अपनी क्रांति की थी, वहाँ पे अपनी खुद की सरकार बनाई थी, ठीक है, और बहुत तगड़े तरीके से रेवोल्यूशन किया था, जिसे कि बोल्शेविक रेवोल्यूशन बोलते हैं। तो उस चीज़ से हमारे यहाँ के लोग भी बहुत प्रभावित थे। तो 1917 में जब रूस में सरकार बनी ना, तो यहाँ के जितने भी क्रांतिकारी नेता थे वो सारे के सारे रूस के सपोर्ट में थे। तो लेनिन जो हैं, जिन्होंने रूस को बनाया है, रूस के लिए आज़ादी की लड़ाई लड़ी है, उससे सरदार भगत सिंह जी जैसे लोग भी, ठीक है, सुभाष चंद्र बोस जैसे लोग भी, ये सभी प्रभावित थे। और आज़ादी मिलने के बाद वाले जो नेता हैं वो भी प्रभावित थे, क्योंकि यहाँ पे हम अमीर गरीब वाली चीज़ को ख़त्म करना चाहते थे, एक अच्छी सरकार बनाना चाहते थे, ठीक है। तो रूस से हमारे रिलेशन बहुत पुराने टाइम से हैं। तो यही इस क्वेश्चन में पूछा गया कि हमेशा भारत ने साम्यवादी चीज़ को सपोर्ट किया है, रूस को कुछ ज़्यादा ही सपोर्ट किया है, ठीक है, बहुत अच्छे उनके रिलेशन रहे हैं। तो भारत और रूस के रिलेशन पूछ रहे हैं आपसे यहाँ से। अब पढ़ो आंसर। यद्यपि भारत ने समाजवादी रह चुके या साम्यवादी रह चुके सभी देशों के साथ अच्छे संबंध स्थापित किए हैं, तथापि भारत तथा रूस के संबंध सबसे अधिक घनिष्ठ है। यानी यही कह रहे हैं कि उनकी दोस्ती सबसे ज़्यादा अच्छी है। पहला पॉइंट, राजनीतिक संबंध। भारत एवं रूस में राजनीतिक संबंध बहुत घनिष्ठ है, यानी उनके बहुत अच्छे संबंध हैं। दोनों देश अपने राजनीतिक संबंधों को और मजबूत करने के लिए प्रत्येक वर्ष शिखर बैठक करते हैं, यानी हर साल दोनों देशों के नेता मिलते हैं, अपने रिलेशन को अच्छा बनाते हैं। दोनों देश अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर एक दूसरे के राजनीतिक हितों के अनुरूप निर्णय लेते हैं, ठीक है। इंटरनेशनली जो भी काम होते हैं दोनों ही देश, चाहे भारत हो चाहे रशिया हो, एक दूसरे का सपोर्ट करते हैं, एक दूसरे का साथ देते हैं। रूस ने सदैव ही संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत का पक्ष लिया है। जब भी अमेरिका ने भारत के खिलाफ कहा है या चाइना ने कहा है, हमेशा हमें रूस का सपोर्ट मिला है वहाँ पे। तो रूस ने हमेशा ही यूएनओ में हमारी मदद की है। सेकंड पॉइंट, आर्थिक संबंध। भारत एवं रूस में घनिष्ठ आर्थिक संबंध बने हुए हैं। दोनों देश एक दूसरे की आवश्यकता अनुसार परस्पर आयात निर्यात करते हैं, यानी कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं। वहाँ से चीज़ें यहाँ आती हैं, यहाँ की चीज़ें वहाँ जाती हैं, तो व्यापार भी करते हैं हम अच्छे से और यहाँ से आयात निर्यात भी करते हैं। जैसे कि भारत वहाँ पे गेहूँ भी भेजता है और वहाँ से भारत में बहुत सारा पेट्रोलियम भी आता है। तो ये चीज़ें हैं हमारे बहुत अच्छे रिलेशन हैं किसके साथ, रशिया के साथ।
दो हज़ार नौ दो हज़ार दस में दोनों देशों का आर्थिक व्यापार लगभग दो हज़ार एक सौ अठासी मिलियन डॉलर तक पहुंच गया। यानी कि बहुत बड़े लेवल पे रशिया और इंडिया ट्रेड भी करते हैं, एक दूसरे को सपोर्ट भी करते हैं, तो हर तरीके से एक दूसरे की हेल्प ये करते हैं। थर्ड देखो, रक्षा संबंध। भारत एवं रूस के बीच महत्वपूर्ण रक्षा संबंध बने हुए हैं, बल्कि यह कहना अधिक उचित होगा कि भारत के रक्षा संबंध जितने रूस के साथ घनिष्ठ है उतने किसी अन्य देश के साथ नहीं। यानी कि हमारे जो रिलेशन है वो रशिया जितने अच्छे किसी के साथ नहीं है रक्षा के मामले में। जो भी हमारा डिफेंस मटेरियल है, जो भी हमारी आर्मी के पास हथियार हैं, उसको अगर आप देखोगे तो आधे से ज़्यादा आपको रशियन मिलेंगे उसमें। तो रशिया ने हमें बहुत सारे हथियार दिए हैं, हर तरीके से हमारी हेल्प की है जो भी हो सकती है। भारत की अधिकांश सैनिक शक्ति एवं रक्षा ढांचा सोवियत संघ के हथियारों पर आधारित है। तो हमारे जितने भी प्लेन वगैरह हैं, ये राफेल छोड़ दो आप, राफेल हमने फ्रांस से ख़रीदा है, बाकी राफेल के अलावा मिग ट्वेंटी वन हुआ और भी बहुत सारे हेलीकॉप्टर हुए, हमारे जो टैंक हैं वो हमने बहुत सारे रशिया से ही ख़रीदे हैं, और जो गन्स वगैरह हैं वो भी रशिया हमें बहुत ज़्यादा देता है। तो रक्षा के मामले में भी जो है रूस से हमारे बहुत अच्छे रिलेशन हैं। हमारी पैंसठ वाली जो लड़ाई हुई थी पाकिस्तान से, उसमें जो अमेरिकन टैंक पाकिस्तान यूज़ कर रहा था उसको उड़ाने के लिए भी रशिया ने ही हमें माइंस दी थी। और फिर उन्नीस सौ इकहत्तर में यानी कि नाइनटीन सेवेंटी वन वाले वॉर में भी रशिया ने हमें बहुत सपोर्ट किया था। तो ये है हमारे रिलेशन रशिया के साथ। हमें बहुत सारी चीज़ें रशिया देता है और हम भी रशिया को बहुत सारी चीज़ देते हैं, दोनों ही हम जो है एक दूसरे का फुल सपोर्ट करते हैं। तो यही था ये क्वेश्चन। अब देख लो अगला क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैंने आपको पढ़ा भी रखा है कि वो चीज़ें बताओ जिनकी वजह से सोवियत संघ टूट गया, सोवियत संघ के विघटन के कारण बताओ, रीजंस बताओ कि क्यों टूटा सोवियत संघ। तो मैंने आपको सोवियत प्रणाली पढ़ाई थी, उसमें से जो जो गलत चीज़ें आपको लगती हैं वो इसका आंसर है। जैसे कि सोवियत संघ में कम्युनिस्ट पार्टी का दबदबा था, भाई वो इसके टूटने का कारण बना, दबदबा था, एक पार्टी रहेगी डेमोक्रेसी को ख़त्म कर देगी बिल्कुल, तो वो इसके टूटने का कारण है। दूसरी बात, वहाँ पे लोगों को आज़ादी नहीं थी, वो भी इसके टूटने का कारण है। तीसरी बात, वहाँ पे क्या था, लोग जो है उनको अभिव्यक्ति नहीं थी बिल्कुल भी, वो कुछ भी नहीं छाप सकते थे, मीडिया पर सेंसरशिप लगी हुई थी, ठीक है, इकोनॉमी पर ज़्यादा ही कंट्रोल था सरकार का। वहाँ के जो नौकरशाह थे यानी कि ब्यूरोक्रेट्स थे, यानी कि सरकारी नौकरी करने वाले लोग थे, वो भ्रष्ट हो गए थे, तो भ्रष्टाचार बढ़ गया था, नौकरशाही अपनी मनमानी चलाते थे, कम्युनिस्ट पार्टी का दबदबा था। यही रीजंस हैं जो कि उसके टूटने का कारण बने। उसके अलावा अब जब व्यापार बढ़ने लगा बहुत ज़्यादा, पूरी दुनिया व्यापार में घुस गई, तो व्यापार करने में भी थोड़ा सा पीछे रह गया कौन, सोवियत संघ। किससे? अमेरिका से, क्योंकि अमेरिका ने चलाई ओपन डोर पॉलिसी, जिसे कि पूंजीवादी बोलते हैं, उसने सभी दुनिया के साथ व्यापार किया, पर रूस ने ऐसा नहीं किया था। तो इस वजह से क्या हुआ, रूस की इकोनॉमी डाउन होने लगी। तो यही बातें हैं जो उसके टूटने का कारण बनी। उसके अलावा वहाँ पे एक नेता थे मिखाइल गोर्बाचेव, उन्होंने वहाँ पे सुधार करने की कोशिश करी, ठीक है, पश्चिमी चीज़ों को अपनाना शुरू करा, जिसकी वजह से सोवियत संघ टूट गया।
अब देख लो यहाँ पे क्या पॉइंट्स लिखे हुए हैं। फर्स्ट पॉइंट है, सोवियत संघ राजनीतिक और आर्थिक रूप से कमज़ोर हो चुका था, यानी उसकी इकोनॉमी बिल्कुल डाउन हो चुकी थी। उपभोक्ता वस्तुओं की कमी ने सोवियत संघ के नागरिकों में असंतोष भर दिया, यानी कि वहाँ पे जो चीज़ों की कमी हो गई थी उस वजह से वहाँ के नागरिक जो हैं वो बिल्कुल परेशान हो गए थे, बहुत दिक्कत वहाँ पे हो गई थी। सेकंड पॉइंट है, सोवियत संघ के लोग मिखाइल गोर्बाचेव के सुधारों की धीमी गति से संतुष्ट नहीं थे, यानी कि जो स्लो तरीके से वहाँ पे काम हो रहा था वो एकदम से पूंजीवाद बनाना चाहते थे हर चीज़ को, ठीक है, एकदम से वो पूंजीवादी व्यवस्था अपनाना चाहते थे। तो लोगों में गुस्सा था, वो जल्दी से जल्दी वहाँ पे रिफॉर्म चाहते थे। तो सोवियत संघ में जो नीतियाँ चल रही थी गोर्बाचेव की, उससे लोग जो हैं वो संतुष्ट नहीं थे, वो फास्ट तरीके से काम चाहते थे। थर्ड, सोवियत संघ में कम्युनिस्ट पार्टी का शासन लगभग सत्तर सालों तक रहा, परंतु वह किसी के प्रति उत्तरदायी नहीं थी। मैंने आपको बताया अभी कि इस कम्युनिस्ट पार्टी का ही कब्जा था, तो वो उत्तरदायी नहीं थी, यानी कि वो जवाब नहीं देती थी किसी भी चीज़ का। इस कारण सोवियत संघ के नागरिक इस पार्टी से छुटकारा पाना चाहते थे। उसके बाद सोवियत संघ ने समय समय पर अत्याधुनिक व परमाणु हथियार बनाकर अमेरिका से बराबरी करने का प्रयास किया, परंतु धीरे धीरे उसे इसकी बड़ी कीमत चुकानी पड़ी। बहुत ज़्यादा उसके खर्चे बढ़े, उसने जो पैसा लगाया उससे उसकी इकोनॉमी बहुत ख़राब हो गई। तो अत्यधिक खर्चों के कारण सोवियत संघ बुनियादी ढांचे व तकनीकी क्षेत्र में पिछड़ता गया। जो देश कभी इतना डेवलप हुआ करता था वो पिछड़ गया। तो जो मैंने आपको चैप्टर में पढ़ाया था ये तो मैंने आपको वहाँ पे पॉइंट वाइज लिखवाई थी चीज़ें, तो आप इस क्वेश्चन को बिल्कुल पॉइंट वाइज याद करो, ठीक है, तब आपको ये बिल्कुल अच्छे से याद होगा, ठीक है। तो आप हेडिंग बनाकर इस क्वेश्चन को याद करो और अपने एग्जाम में भी हेडिंग बनाकर ही लिखना। जैसे कि पहली हेडिंग हमने बनाई थी कम्युनिस्ट पार्टी का दबदबा, ठीक है, उसके बाद अभिव्यक्ति की आज़ादी का लोप, यानी अभिव्यक्ति की आज़ादी नहीं थी, प्रेस पर सेंसरशिप, ऐसे कर करके मैंने आपको बहुत सारी हेडिंग बताई थी। तो उन्हीं हेडिंग्स को आप पढ़ो, उसी तरीके से इन क्वेश्चंस को करो। ये है इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। और देखो, जो मैं आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराता हूँ या प्रीवियस ईयर या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराता हूँ, उनमें आप सीक्वल मत ढूंढा करो कि ये क्वेश्चन बारहवां आया था उसके बाद तेरहवां ही आएगा, ऐसा नहीं है, क्योंकि मैं अलग-अलग जगह से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उठाता हूँ। जो जो अलग-अलग सालों में आपसे पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चंस को मैंने कंपाइल किया है, आपके लिए सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ढूंढे हैं। तो आप ऐसे मत सोचा करो कि ये तेरहवां आया था, ये छूट गया बीच में, ये रह गया, वो रह गया, क्योंकि इसमें अलग-अलग जगह से उठाए हुए क्वेश्चन है, तो इसमें सीरियल नंबर भी आपको अलग-अलग मिल सकते हैं। तो इसलिए कभी ये कंफ्यूज मत होना या सोचना मत कि क्वेश्चन रह गया इसके बाद, जैसे ग्यारहवां आया उसके बाद सीधा तेरहवां आ गया, तो ये मत सोचना कि बारहवां क्वेश्चन रह गया, ठीक है, क्योंकि ये अलग-अलग जगह से उठाए हुए क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ये। तो देखो अब ये है हमारा लास्ट क्वेश्चन, इसको देखो आप, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है ये। कोई तीन उदाहरण देकर बताएं कि अधिकांश पूर्ववर्ती सोवियत गणराज्यों में संघर्ष और तनाव की आशंकाएं बनी रहती थी।
यानी कि सोवियत संघ जब टूटा उसमें हम सभी को पता है बहुत सारे देशों में क्या हुआ था, संघर्ष हुआ था, लड़ाइयाँ हुई थी, गृह युद्ध हुए थे। उन्हीं में से तीन के एग्जाम्पल दे के हमें बता देने हैं। पहला पॉइंट देखो, चेचन्या एवं दागिस्तान। कौन सी जगह पे हुआ आंदोलन? चेचन्या और दागिस्तान में। तो चेचन्या एवं दागिस्तान में काफ़ी समय तक हिंसक अलगाववादी आंदोलन चला। रूस ने इस आंदोलन को दबाने के लिए जिन उपायों का प्रयोग किया उसे मानवाधिकार के उल्लंघन के गंभीर मामले प्रकाश में आए। यानी कि बहुत अत्याचार किए, मानवाधिकारों का उल्लंघन किया गया रूस के द्वारा, यानी उसने अपनी आर्मी भेजी थी इस आंदोलन को दबाने के लिए। परंतु फिर भी स्वतंत्रता की आवाज़ को दबाया नहीं जा सका, पर इसे नहीं दबाया जा सका और 1990 के बाद वाले सालों में ये अलग देश बना, रूस से अलग होकर। उसके बाद देखो, तजाकिस्तान 2001 तक गृह युद्ध में जलता रहा और तजाकिस्तान में पता है हमें 1991 से लेकर 2001 तक क्या चला, गृह युद्ध चला। यहाँ पर कई सांप्रदायिक संघर्ष चलते रहे, यानी यहाँ पे धर्म के नाम को लेकर, जाति के नाम को लेकर यहाँ पे क्या हुए, दंगे हुए, दिक्कत हुई। यूक्रेन, किर्गिस्तान, जॉर्जिया में सत्ता विरोधी आंदोलन हुए। देखो मैंने आपको ये सारे आंदोलन बिल्कुल अच्छे से पढ़ा रखे हैं, जो संघर्ष और तनाव वाला टॉपिक था उसमें मैंने आपको ये सारा बताया था, ठीक है। लोकतंत्र और लोकतंत्रीकरण जब मैंने आपको पढ़ाया था तो ये सारे टॉपिक मैंने आपको वहाँ पे कवर कराए थे। तो जिस भी बच्चे ने वो वीडियोस नहीं देखी हैं, पहले चैप्टर वाली वीडियोस देखो आप। इस चैनल पे आपको सारी चीज़ें बिल्कुल अच्छे से पढ़ाई जाती हैं। पहले मैं आपको चैप्टर समझाता हूँ, फिर आपको क्वेश्चन आंसर कराता हूँ, मैप हुआ, ठीक है, जो भी आपके सब्जेक्ट में है ना वो सारी चीज़ें मैं यहीं पर आपको करा देता हूँ। तो आपको अगर हमारी ये मेहनत अच्छी लगती है तो आप भी हमारे लिए थोड़ा सा कुछ कर सकते हैं। प्लीज़ चैनल को आप सब्सक्राइब करो, वीडियोस को लाइक करो और अपने दोस्तों तक इन वीडियोस को शेयर भी करो। तजाकिस्तान में भी गृह युद्ध चला, सांप्रदायिक हिंसा हुई वहाँ पे। यूक्रेन में, किर्गिस्तान में, जॉर्जिया में लोगों ने सरकार के खिलाफ आंदोलन किए। अजरबैजान में जो है अर्मेनियाई लोग थे उनका आंदोलन चल रहा था। तो अजरबैजान के कुछ अर्मेनियाई अलग होकर अर्मेनिया से मिलना चाहते थे, यानी कि वो अलग देश में मिलना चाहते थे। कई देश और प्रांत नदी बल के प्रश्न में उलझे हुए थे, यानी कि पानी को लेकर विवाद था कि कौन सी नदी का पानी कहाँ पे जाएगा, कहाँ पे नहीं जाएगा। तो इन्हीं कारणों से यहाँ अस्थिरता का वातावरण पाया जाता है। तो इस वजह से सोवियत संघ के टूटने के बाद इन देशों में बहुत सारी दिक्कत हुई। थर्ड पॉइंट है हमारा, पूर्व सोवियत संघ के अधिकांश गणराज्यों में पेट्रोलियम संसाधनों का विशाल भंडार है, यानी यहाँ पे बहुत सारा पेट्रोलियम पाया जाता है, जिसके कारण यह क्षेत्र बाहरी ताकतों एवं तेल कंपनियों की आपसी प्रतिस्पर्धा का अखाड़ा बन चुका है। मैंने आपको बताया था कि रशिया में और रशिया के आसपास के जो ये देश है, जो सेंट्रल एशिया के देश हैं, इनमें क्या है, बहुत ज़्यादा तेल और पेट्रोलियम है, जिस वजह से बड़ी-बड़ी जो पावर है जैसे कि अमेरिका है, ब्रिटेन है, फ्रांस है, इन देशों ने बहुत इंटरफेयर किया है इस एरिया में। खनिज तेल जैसे संसाधन की उपस्थिति से व चीन के हित भी इस क्षेत्र से जुड़े हुए हैं और चीनियों ने सीमावर्ती क्षेत्रों में आकर व्यापार करना शुरू कर दिया है। ठीक है, यूरोप और अमेरिका तो है ही, उसके साथ साथ चीन जैसे देश भी यहाँ इंटरफेयर कर रहे हैं और यहाँ पे अपना व्यापार फैला रहे हैं। तो ये सारी प्रॉब्लम हुई इन देशों में। ठीक है, तो ये था हमारा लास्ट क्वेश्चन। हम अभी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, जो भी Previous Year Question है वो हमने कवर कर ली है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और प्लेलिस्ट में जाकर ही वीडियोस को देखो, क्योंकि वहाँ पे आपको सारी चीज़ें बिल्कुल लाइन से मिल जाएंगी। आपको ना तो बुक उठाने की ज़रूरत पड़ेगी कभी, ना एन सी ई आर टी उठाने की ज़रूरत पड़ेगी, ना गाइड लेने की ज़रूरत पड़ेगी। बस आप वीडियोस को देखो, अपने नोट्स बनाओ, सारी चीज़ों को समझो। इन क्वेश्चंस के भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, बस इनको अच्छे से याद करके चले जाना, आपके एग्ज़ाम में फिर आपको अच्छे नंबर लाने से कोई नहीं रोक सकता। मैंने आपको जो ये पॉलिटिकल पढ़ाई है, बाइलिंगुअल पढ़ाई है, इसमें हिंदी और इंग्लिश मीडियम के सभी बच्चों को मैंने साथ में पढ़ाया, सारी चीज़ें दोनों लैंग्वेज में बताई है। तो इससे ना तो हिंदी वाले बच्चों को प्रॉब्लम होगी और ना ही इंग्लिश वाले बच्चों को प्रॉब्लम होगी। बस आपको यहाँ पर आना है और अच्छे से पढ़ना है। हिंदी वाले जो क्वेश्चन है इनके बाद इंग्लिश वाले बच्चों को भी उनके क्वेश्चन आंसर मिल जाएंगे। तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो अभी बिल्कुल, अगर आपको अच्छे नंबर लाने हैं तो, और वीडियोस को हमारी लाइक करो और अपने दोस्तों तक इनको शेयर भी करो।